सो हेलो दोस्तों, welcome to Soni kitchens और एक बार फिर से हम नई recipe के साथ आ चुके हैं। जैसे कि आप देख ही रहे हो, इस बार मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि halwai style milk cake कैसे बनाते हैं और Milk cake आप घर पे कैसे बना सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और हाँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए।
हेलो गाइस, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Soni kitchens में। एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, बस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशंस मिलती रहे।
तो Milk cake बनाने के लिए सबसे पहले हमें दूध चाहिए। तो यहाँ पे Milk cake बनाने के लिए मिल्क चाहिए, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे दूध लिया है और दूध मैंने इसी कढ़ाई में, एक कढ़ाई में डाला है। अभी मैंने इसमें बर्फ़ी बनाई है तो इसमें खोया लगा है और इसी में हम Milk cake बनाने वाले हैं। तो Milk cake बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 10 किलो दूध यूज़ किया है। 10 किलो एक बैच में बनता है, तो 10 किलो दूध मैंने एक कढ़ाई में डाला है। इसी में साथ में हम चीनी भी डाल देंगे। तो चीनी मैंने यहाँ पे 1200 ग्राम का यूज़ किया है 10 किलो में। मतलब आप 1 किलो दूध अगर आप बना रहे हो तो उसमें 100 ग्राम 120 ग्राम के करीब आप चीनी यूज़ कर सकते हो 1 किलो दूध में। तो मैंने 1200 ग्राम चीनी यूज़ किया है और उसके बाद अब दूध में मैंने पहले इसलिए डाल दिया है ताकि जो दूध है, चीनी डालने से क्या होता है कि दूध कढ़ाई में जलता नहीं है, तो इसीलिए आराम से हम इसको बना सकते हैं और कढ़ाई में ये जलेगा भी नहीं। तो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में चीनी डाल दिया है। अब चाहो तो बाद में भी डाल सकते हो, लेकिन स्टार्टिंग में डालना अच्छा रहता है, दूध जलेगा नहीं। तो बस अब क्या करना है, हमें इसको ऐसे ही पकाते रहना है। और हाँ, एक बैच में हमने 10 किलो तो डाला है, 10, लेकिन उबाल आने के बाद अगर आपको लगे कि हाँ ये जो कढ़ाई से बाहर जा रहा है दूध, तो दूध इसमें से थोड़ा सा निकाल के रख लो या फिर अलग से मतलब बाद में डाल सकते हो थोड़ा बहुत दूध। तो एक ही बार में अगर एक कढ़ाई में आ जाता है 10 किलो दूध तो आप 10 किलो डालें, नहीं तो अगर आप घर पे बना रहे हो 1 किलो दूध कभी कभी कढ़ाई में नहीं आता तो 1 किलो दूध उसमें से थोड़ा सा निकाल लेते हो। जैसे मैंने इसमें से थोड़ा सा निकाल लिया है, अब इसको मैं दोबारा जब ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा दूध तब मैं इसमें डाल दूंगा। अब बस अब इसको पकाते रहना है, इसमें कुछ नहीं करना। अब इसको पका के अच्छे से गाढ़ा करना है, थिक हो जाएगा जब ये, तब हम इसमें बाकी चीज़ें। तो उबाल आने के बाद क्या होता है, आपको आपने देखा है Milk cake में दाने होते हैं, तो ये मैंने साइट्रक का यूज़ किया है। साइट्रक बिल्कुल चीनी जैसा दिखता है और इसको हल्का सा इसके ऊपर हम इसमें उबलते हुए दूध में डाल देंगे तो इसमें दाने दाने से पड़ जाएंगे, मतलब कि दूध हल्का सा धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा फट जाएगा तो इसमें दाने हो जाएंगे। तो दूध जैसे ही फटता है उसमें दाने दाने से दिखाई देने लग जाते हैं। तो बहुत हल्का सा मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है साइट्रक। आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हो, आप इसमें पनीर वाला जो मसाला आता है वो भी यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आप घर में कुछ भी यूज़ कर सकते हो खट्टा चीज़। तो बस अब इसको क्या करना है, मैं जो पन दूध में है ये बिल्कुल दाना पड़ चुका है, अब दानेदार बिल्कुल Milk cake हमारा रेडी होगा। तो दाना वगैरह बिल्कुल ठीक है, रेडी है। इसको हमने थिक करना है, तो थिक करने के लिए बस इसको पकाते रहना है। जब थोड़ा सा थिक हो जाए तो आप इसमें फ्लेवर के लिए डाल सकते हो इलायची पाउडर। इसमें मैं इलायची पाउडर का यूज़ कर रहा हूँ। आप इलायची अगर आपके पास साबुत है तो उसको तोड़ के भी इसमें डाल सकते हो। तो इलायची मैंने डाल दिया है और जैसे जैसे ये थिक होता जाए आप गैस का जो फ्लेम है उसको कम करते जाए। एक ही बार में हाई फ्लेम पे नहीं करना इसको, क्योंकि जैसे ये थिक हो जाएगा ये कढ़ाई में जलना स्टार्ट हो जाएगा, लगना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको कितना थिक करना है, कब तक हमें पकाना है, ये सारी चीज़ें बहुत लोगों की प्रॉब्लम रहती है। बहुत लोग मैंने पहले भी Milk cake की वीडियो डाली थी तो उसमें कुछ लोगों ने पूछा इसको कितना गाढ़ा करना है, कितना ज़्यादा पकाना है, इतना मतलब कैसे पता लगेगा कि ये हमारा जो Milk cake है वो जम जाएगा। तो देखिए इसमें जब ये थिक हो जाता है तो काफ़ी सारे इसमें बबल्स निकल रहे हैं। तो ये बबल्स जैसे ही बंद हो जाए, यानी कि ये छींटे उड़ना बंद हो जाए, ये बहुत सारे छींटे उड़ रहे होंगे इधर उधर और आपके ऊपर भी पड़ सकता है, तो ये बहुत ज़्यादा जलता है। तो जब तक ये पूरे बबल्स बंद नहीं हो जाते, इसका मतलब इसमें पानी है, तो जब तक ये बंद ना हो जाए पूरा छींटे निकलना, इसके बबल्स बनना, तब तक इसको पकाना है। तब तक हम रेडी कर लेते हैं अपना बॉक्स जिसमें हम डालेंगे। तो देखिए ये वाला बॉक्स होता है Milk cake का, इसमें डाला जाता है और इसमें 12 किलो दूध का डाला जाता है एक बार में। तो 10 किलो दूध का मैं इसमें इसलिए बना रहा हूँ ताकि छोटे जो पीसेस हैं वो थोड़े छोटे बने। और इसमें हम थोड़ा सा तेल से इसको ग्रीस कर देंगे, इसमें ऑयल लगा दें ताकि इसके नीचे चिपके ना। और कभी-कभी प्रॉब्लम आती है इसके बीच में चिपक जाता है, तो बस इसका इलाज है, यहाँ पर थोड़ा सा एक लिफाफा लगा दें या बटर पेपर वगैरह कुछ हो तो उसको बीच में लगा दें। ये बीच में सेंटर में चिपकता है कभी-कभी, तो मैंने बीच में लगा दिया तो अब चिपकेगा नहीं। तो अब देखिए अब वही सेम टू सेम फ्लेम पे ही मैं इसको पका रहा हूँ। और अब इसके जो छींटे हैं ये उड़ना बंद हो चुके हैं, मतलब इधर उधर से इसके बबल्स नहीं निकल रहे। और हाँ, ऐसे अगर थोड़ा बहुत रेड वाला जल जाए ना तो थोड़ा बहुत इसको निकाल के फेंक दें, इसको काला मत होने दें। तब जब काला हो जाता है तब इसमें स्मेल आती है, तो काला नहीं होने देना। अब इसके जो बबल्स है वो बिल्कुल बंद हो चुके हैं, मतलब कि देखिए इसके छींटे वगैरह नहीं उड़ रहे। तब हम इसमें डाल देंगे घी, क्योंकि अब ये रेडी है। अब घी डालने के बाद जब इसके बबल्स बिल्कुल अच्छे से बंद हो जाएंगे, जो फ्लेम है वो सेम है, अभी भी उतना ही है जितना पहले मैंने किया हुआ था। बबल्स अब जैसे घी मैंने डाला थोड़े से बबल्स और ज़्यादा दिखाई देने लग गए, क्योंकि मॉइस्चर इसके अंदर गया थोड़ा सा, और घी इसको जमा देगा। घी इसीलिए मैंने डाला है क्योंकि घी की वजह से जल्दी जम जाएगा। और अब ये बिल्कुल रेडी है। अब क्या करेंगे, इसको घी डालने के बाद 4 से 5 मिनट पकाए और उसके बाद इसको निकाल दे। तो मैंने यहाँ पे बॉक्स रेडी करके रखा है। अब इसको 1 मिनट के अंदर अंदर मैं इसको निकाल दूंगा। और जब आप निकाल रहे हो तो उससे 10 सेकंड पहले आप गैस का फ्लेम जो है वो हाई पे कर लें, क्योंकि इसमें पूरे बबल्स निकलने चाहिए और ये बहुत ज़्यादा गर्म होना चाहिए। अगर आप चाहते हो ना हलवाई जैसे बीच में ब्राउन होता है ना हलवाई का Milk cake, तो बीच में अगर आप चाहते हो कि वो बिल्कुल ब्राउन रहे, ऊपर नीचे जो लेयर है वो वाइट कलर की रहे और बीच में ब्राउन रहे, तो आपको सेम प्रोसेस करना पड़ेगा। एंड में जब आप इसको निकाल रहे हो तो क्या करना है कि गैस के फ्लेम को हाई पे कर लेना है। जब आपको निकालना है इसको तब इसका जो गर्म रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं इसको निकाल रहा हूँ तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है। बहुत ज़्यादा गर्म होने की वजह से क्या है कि बीच में बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा, क्योंकि बीच में तो हवा लगेगी नहीं, बीच में ठंडा होगा नहीं जल्दी से, तो इसी वजह से क्या होगा, बहुत जल्दी ब्राउन हो जाएगा ये बीच में। अब इसको क्या करना है, हल्का सा टैप करना है, उसके बाद जल्दी से जल्दी इसको कवर करके रख देना है। जल्दी ढक दोगे तो जल्दी ब्राउन हो जाएगा। तो अब क्या करना है, इसको जल्दी से ढक्कन लगा देना या कवर कर देना किसी भी प्लेट वगैरह से। उसके बाद 8-10 घंटे के लिए छोड़ देना है। तो 8-10 घंटे यानी कि ओवरनाइट। मैं आपको नेक्स्ट डे दिखाता हूँ।
तो ये देखिए, अब मैं नेक्स्ट डे आप सभी को दिखा रहा हूँ तो ये बिल्कुल जम चुका है और बिल्कुल परफेक्ट Milk cake बना है। तो इसको निकालने का तरीका, निकालने का तरीका तो ईजी है वैसे, सभी को पता है कि कैसे निकालना है। हल्का सा चाकू साइड में मार दें और उसके बाद इसको उल्टा करके टैप कर दें, उसके बाद निकल जाएगा ये बिल्कुल ईजिली। तो मैं इसमें चाकू लगा दिया साइड में और उसके बाद इसको हल्का सा उल्टा करके ठोकेंगे तो नीचे चिपकेगा तो है नहीं, इसमें हमने लिफाफा लगाया था ना नीचे बीच में, तो इसलिए अब चिपकेगा नहीं। तो देखिए बिल्कुल प्लेन निकला है, लिफाफे की वजह से बीच में भी नहीं चिपका और बिल्कुल परफेक्ट निकला है। तो ये देखिए अब इसको हम निकाल देते हैं, इसको निकाल के साइड में रखते हैं, फिर आपको काट के दिखाता हूँ मैं। तो आप इसको बीच से कट करते हैं, वैसे साइड से काटते हैं लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं बीच से काट रहा हूँ इसको। तो देखते हैं कितना ब्राउन है। इससे भी ज़्यादा अगर आप ब्राउन करना चाहो, ब्राउन तो बहुत बढ़िया है ये इस टाइम, लेकिन इससे ज़्यादा भी ब्राउन किया जा सकता है। इससे ज़्यादा ब्राउन करने के लिए थोड़ा सा इसको और ज़्यादा गर्म और, और ज़्यादा इसको गर्म जगह पर रखना पड़ेगा इसको। और अब हम क्या करेंगे, इसके पीसेस में कट कर लेंगे। जो भी शेप के पीसेस आप बना, बनाना चाहो या काटना चाहो इसको कट कर सकते हो। मैं नॉर्मल जो मार्केट में मिलता है ना वही साइज़ के पीसेस में कट कर रहा हूँ, क्योंकि हमें तो ये सेल करना है, घर में थोड़ी रखना है इसको। तो इसीलिए अब सेम टू सेम मैं मार्केट वाले साइज़ में कट कर रहा हूँ और सेम टू सेम ऐसे ही डिस्प्ले काउंटर में जाके लगा देंगे। तो ये देखिए गार्निशिंग के लिए जो मर्जी आप पिस्ता बादाम वगैरह जो मर्जी आप इसमें लगा सकते हो, ड्राई फ्रूट वगैरह जो भी आप लगाना चाहो वो लगा सकते हो। अब ये बिल्कुल रेडी है। और हाँ, आपको भी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर और कोई recipe आप जानना चाहते हो हलवाई वाली तो आप मेरे चैनल पर विजिट करो, नहीं तो अगर नहीं है तो मुझे कमेंट करके बताओ।
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much. मिलते हैं।